नमर्शकार SBT News में आपका स्वागत है पेशे 12 जन्वरी शुक्रबार दोपर सवातीन पजी राजसान की 15 बड़ी खबरें इस नियूज बुलिटिन के प्रायोजुक है विनी विनी केक अन्मोर तो सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आँच के हेड्लाइन्स पर CEC की न्युक्ते के खिलाफ याचिका पर सुनवाई चैक गंड़ाज्य के PM से मिले CM भजुनलाज जैपू जंक्षन के हर प्लाटफार्म के उपर होगा रूफ प्लाजा अश्वनी वैशनव ने कहा बच्चों की खेलने की जगह होगी शहर की खास चिज़े यात्रियों को मिल नियाई का दिकारियों का बड़ा भत्ता बच्चों की पढ़ाई के लिए मिलेंगे 9,000 रपे प्रतिमाहा और हेरिटेज वाक के साथ हुआ तीन दिवसिय उट उत्सव का आगास और अब खबर विस्तार से सुप्रीम कोर्ट में शुकरवार को मुखे चुनावायोग के न्युक्ति के लिए बनाए गए नए कानौन की खिलाफ याचिका पर सुनवाई हुई मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से अप्रायर तक जवाब दाकिल करने का निर्देश दिया है याचिका में कहा गया था कि चुनावायोग में पारदाशिता के लिए CEC के सेलेक्शन कमेटी में CGI को शामिल करना चाही राजिसान के मुख्य मंत्री भजान लाल शार्मा ने गुरुवार को जयापुर में चैकागर्ण राज्य के प्रधान मंत्री पैटर फियाला से मुलाकात कर उनका स्वागत किया मुख्य मंत्री ने राजिसान में परेटन को बढ़ावा देने और तकनी की श्वेत्र में नवाचवार कर रोजगास रोजित करने और द्योगिक विकास साहित्वे भिन मुद्धो पर पैटर फियाला से चोड़ चोकी फियाला ने मुख्य मंत्री की ओर से किये गए स्वागत के लिए उनको धन्यवा दिया उन्होंने कहा कि विराजिसान की आतित्य परमपरा से अत्यधिक प्रभावित है तेलवे मंत्री अश्वनी वैशनम आज एक दिवसी दोरे पर जापुर में है यहां उन्होंने कहा जापुर रेलवे स्टीशन पर बहुत बड़ा रूफ प्लाजा बनेगा जितनी पटरी और प्लैटफॉर्म्स पर हैं इसके उपर एक बड़ी छट बनेगी इस रूफ प्लाजा पर आराम से यात्री बैठ सकते हैं बच्चों की खेनने की जगह होगी यहां जापुर की खास सीज़े यात्रियों का उपलप्त कराए जाएगी ऐसी स्टॉल्स होंगी इससे आने जाने वाले यात्री जापुर के एक सवगात यादगार के रूप में लेकर जाएंगे इस दोरान रेन मंत्री ने कहा जापुर जंक्शन को वर्ल्ड क्लास स्टेशन बनाया जाएगा इसके साथ ही सांगा ने इस स्टेशन को अमरिद भारती युजना में शामिल किया गया है इस तरीके से अब राजिस्तान में कुल चौरासी स्टेशन ऐसे हो गए है जोने अमरिद भारती युजना में शामिल किया गया है नियाईक अधिकारियों को बच्चों की बारवें कक्षा तक की पढ़ाई के लिए प्रती माहा 9000 रुपे तक मिल सकेंगे वहीं सरकारी खर्च पर हर 3 साल बाद 30,000 रुपे तक का मॉबाईल भी विखरीच सकेंगे सुप्रिम कोड ने द्वित्य नियाईक वेतनायों की सिफारिशों के आधार पर यह आदेश दिया आदेश में कहा गया कि वर्ष 2019 बीस से नियाईक अधिकारियों के बच्चों की बारवें कक्षा तक की पढ़ाई के लिए प्रती माहा 2250 रुपे शिक्षा भत्ता दिया जाएगा हासल खर्च के लिए 6750 रुपे अध्रिक्त दिये जाएंगे जिन बच्चों को विशिश देखवाल के अशकता हो उन्हें ये राशी दो गुना तक मिल सकेगी सुप्रीम कोड के आदेश के अनुसार चिकिसा भत्ते के रूप में प्रती माहा सेवा निवरत नियाईक अधिकारियों को 4000 और सेवा रत को 3000 पे दिये जाएंगे इसका लाव एक जनुरी 2016 से दिया जाएगा उपचार केशलेस होगा जिसकी प्रक्रिया हाई कोड़ द्वारा गठित कमेटी तै करेगी अपास्तिती में नजदी के अस्पताल में उपचार की छूट होगी Society of Former Judges के अध्यक्ष पदम कुमार जैन ने कहा कि केशलेस उपचार समय क्या उशकता है अंतर रास्टे उट उट उटसव का आगाज विकानेर में शुकरवार से हो गया तीन दिन तक आयोजित होने वाले उटसव में अलग-अलग जगहों पर विभिने कारिक्रमों का आयोजन किया जाएगा उस सब को बड़े स्तर पर लेजवाने के लिए जुला प्रुशासन और परेटन विभा की ओर से तयारियां की गई है ज्यादा से ज्यादा विदेशी साला नहीं इसमें हिस्सा लें इसको लेकर भी प्रियास किये जा रहे हैं इस बार परेटन विभा की ओर से कई नए कायक्रमों को जोड़ा गया है उस सब में पहले दिन की शुरुआद हरिटेज वाक के साथ होई इस और रामपूरिया हवेली से लेकर भी काज जी टेकरी तक हर्टेज वाक का आयोजन किया गया इलेक्टो हुम्यपैथी चिकिसा पाईशत के ओर से रास्टरी इलेक्टो पेथी दिवस के उपलक्षी में इलेक्ट्रोपैथी सेमिनार का आयोजन कल 13 जन्वरी को सुबह सवा 11 बजे जहलाना सांसानिक शेत्र सित राजिसान इंटरनाशनल सेंटर के मुख्य सभागार में होगा इस रास्टे सेमिनार के मुख्य अतिति उपरास्टपति जगदीब धनकण होंगे इस सेमिनार का विशय डिजज अन्वरी एक परास्टपति के अपरोच है सेमिनार के दौरान तीन तकनीकी सत्रों में मुद्र रोगों पर इलेक्ट्रोपैथी दावों के प्रभाओं पर व्यापक चर्चा होगी और पिछले एक वश में क्लिनिकल डेटा तथा रिसर्च के पई नामों को सब के समक्ष रखा जाएगा अजमेर में ख्वाजा गरीब नमास के आठ सो बार में उर्स के चलते शनिवार को पीम नरेंडर मोदी की चादर पेश होगी कल तो पहर दो बजे दरगाह शरीफ में पीम मोदी की चादर पेश होगी भाचपाल पे संखेक मोर्शी के रास्टर पतादिकारी पीम की चादर लेकर आएंगे दरगाह के आहता आयनूर में पीम मोदी का संदेश पढ़ा जाएगा इसके अलावा पाकिसान से जोयरिन का विशिश जत्ता भी दरगाह जाएगा 14 जनवरी को विशिश ट्रेंज से जत्ता अजमेर पहुंचेगा जत्ते में 300 से 450 पाक जोयरिन शामिल हो सकते हैं राजसान विधानसवा चुनाओं में भारती जनता पार्टी को मिली बड़ी जीत के बाद सभी नेता बड़े ही गदगद है ऐसे में अब पार्टी लोकसवा की चुनाओं की तयारी में जुड़ कही है इसे लेकर अब लगातार मंधन हो रहा हैं वहीं खबरे भी हैं कि जनवरी के अंद तक भाषवा पहले लिस्ट भी जारी कर सकती है राजसान में संगठन से किसे हटाना है और लोकसवा चुनाओं के लिए किसे मैदान मिलाना है इस पर चचाओं का दोर जारी है और ऐसे में एक बड़ी बैठक भी राजसान में होने जा रही है रूफटॉप सोलर को लेकर जाबडिसकॉम को बड़ी उपलब्दी मिली है रूफटॉप सोलर पर योजना को तैस समय पर पूरा करने पर केंडर ने पिछले चार वर्शों में करीब 76 करोड 44 लाख रुपए की प्रोसाहन राशी कावंटन किया है नवी नवी करनिया उर्जा मंतराले के रूफटॉप सोलर प्रोग्राम दिते चरण में ये काम्याबी मिली है जाबडिस कॉम की प्रबंदे निदेशिया कारें को मावत ने बताए कि उनिस फरविश 2019 को भारा सरकार ने 44 गीगावार्ट रूफटॉप सोलर संयत्रों की शमता प्राप्त करने के लिए कारकरम के दूसरे चरण को मंजूरी दी थी अलवर जिले के सरकारी स्कूलों का बटवारा होने के बाद आपके एवल जिले में 1596 सरकारी स्कूल संचॉलित है और तीन जिलों को मिला कर 2782 प्रात्मिक से लेकर उच मादे मिक स्कूल संचॉलित है इन सबी सरकारी स्कूलों में श्याक्षनिक और गया श्याक्षनिक के 6686 पत खाली चौल रहे हैं पिछली सरकार की ओर से 200 सरकारी स्कूलों को अंग्रेजी माध्य में तबदील किया गया इन स्कूलों में पढ़ाने वाला कोई नहीं है इसका खाम्याज़ा सरकारी स्कूलों में पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों को भुगदना पढ़ रहा है आयोध्या में रामलला के आगमन पर सवाई मादपूर जिले में भी आसानद और उल्लास उम्रेगा रंग विरंगी रोशनी के साथ चाक चोबारों पर दस लाग दीपों की जगमग होगी तो चरहों पर शहनाई वादन और घर मंदिरों में मंगलगान होगे बड़ी अलिडी पर आयोध्या महासव के सीधे प्रसारन वे जगजगा भजन की तन्वे सामोही कारती होगी इसको लेकर जिले में श्री राम लला प्रान प्रतिस्टा समारों समीति की ओर से जोशोर से तयारियां की जा रही है राजिस्तान के स्वायत शासन और नगरे विकास मंत्री पद ग्रहन के बार श्री माधवपुर विधायक जाबर सिंखर रा गुरुवार को पहली बार सी कराए रिंगस से लेकर शहर के राम लिला मैदान तक इस दोरान उनका जगजगर स्वागत सम्मान हुआ मुख्य कारकरम राम लिला मैदान में हुआ जहां उन्होंने नगर निकायों में बिस्टर चौर के खिलाफ तलखे दिखाते वे राम मंदिर को लेकर पी सी सी चीफ गोरिन सिंग्डो टासरा के सियासी वार पर भी पलट वार किया उन्होंने कहा कि नगने कायों में गडबड़ी के खिलावे जीरो टॉल्रेंस की निती अपनाएंगे वो बोले उन्हें अर्भी घोड़ों की सवारी अच्छी तरह आती है अधिकारी से जादा नियम और कानून काईदेवे जानते हैं किसी काम को टेबल पर अधिक दिन लगे तो लापरवादीकारी परिणाम भगतने के लिए तयार रहें श्रेगंगान अगर शहर की निवासिया असमिता जैन के गाने जैश्री नाम के पोस्टर की लांचिंग गुरुआर को शहर के एक होटल में हुई कारकरम में संजल नामबा, देव नामबा, विकी शर्मा और मयंग गुपता ने परफॉर्ममंस दी इस मौके पर असमिता ने भी गीत की प्रस्तुती देगा सभी का मनमोह लिया असमिता ने बताए कि उसकी स्कूल शिक्षा सुरदगर और फिर जोदपूर के जोयन अरेन व्यास विश्विद्यले से हुई है संगीत की ओर रुजहान था, उन्होंने बताए कि उनका पूरा परिवाश श्री गंगानगर से ही जुड़ा हुआ है उनकी माता जी, श्री मतिसने हलता और पिता श्री अनुप कुमार जी हैं गाने की लांचिंग दिलनी में की गई थी अब इसके पोस्टर की लांचिंग श्री गंगानगर के हन्मानगर रोड पर एक होटल में की गई गाना साया स्टूडियो यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है सोशल मीडिया के सभी प्लाटफॉम पर गाना काफे चर्चित हो रहा है लोग इसे खुब पसंद कर रहे हैं गाने के वीडियो शनिवार को रिलीज किये जाएंगे उन्होंने बताया कि साया स्टूडियो ने उनहें संपर किया और उन्हें अपने प्रोजक्ट के बारे में बताया इस पर उन्होंने इस अफसर का लाब उठाते वेज़ गाने को अपनी आवास दी गाने के बोल मंदिर बना है हुआ, पूरा अधुरा काम आयुध्या नगरी पावंध धाम वेराजे मेरे प्रभुश्री राम हैं गाने को खूब लोग प्रियता मिल रही है दोसा जिला कलेक्टर देवेंदर कुमार ने अधिकारें को निर्देश दिये 22 जनवरी का दिन पूरे भारत के लिए अतिहास एक और यादगार होने जो रहा है क्योंकि इस दिन आयुध्या में बने राम मंदिर में प्राम प्रतिस्था होने जो रही है इसको लेकर पूरे देश के करोड़ो राम भक्तों में काफी खुशी का माहौल है जिदर देखो उधर ही भगवान राम से जोड़े भजन सुनने को मिल रहे है सोशल मीडिया पर भी राम मंदिर की प्राम प्रतिस्था को लेकर काफी माहौल बना हुआ है ऐसे में चारों तरफ राम आएंगे आएंगे राम आएंगे गाने की गूंच हो रही है लेकिन इसी गाने को जब स्वस्ती मेहूल ने गाया तो उसे उनके फैन खुद पियम मोदी हो गए जी हाँ शिवपुरी कि सिंगा स्वस्ती मेहूल जैन का गाया हुआ गाना राम आएंगे आएंगे राम आएंगे खुद पीम मोदी ने सोशल मीडिया पर शेयर करते हुई लिखा स्वस्ती मेहूल का ये भजन एक बार सुनने के बार लंबे समय तक कानों में गुंसता रहता है आखों को आसों से, मन को भाव से भर देता है इस वीडियो को 2 मिलियन से ज़्यादा लोग देख चुकी है तो फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगी कुछ और बड़ी खबरों के साथ अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महतेपुन खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर